संतकबीरनगर जिले में न्याय न मिलने की वजह से परेशान पीड़ित का एक पूरा परिवार आत्मदाह आत्मदाह का पोस्टर लेकर के DM कार्यालय के बाहर धरने पर बैठ गया। दरअसल ये पूरा मामला बखिरा थाना क्षेत्र के मेडारापुर गांव का है, जहां पर एक दबंग व्यक्ति अपना मकान बनाने के लिए बेसमेंट के लिए पड़ोसी के मकान की नींव ही खोद डाली, जिसे पूरे मकान में मोटी मोटी दरारें पड़ गई और मकान गिरने के कगार पर है, जिसे बांस दिल्ली के सहारे रोका गया है। बांस के जरिए, पिलर्स के जरिए बल्लियों को लगा करके आप तस्वीरों में देख रहे हैं कि किस तरीके से उसे रोकने की कोशिश की गई है। इस खतरे को भांपते हुए पीड़ित का पूरा परिवार घर छोड़ करके भटक रहा है। पिछले छह महीने से न्याय के लिए अधिकारियों के चक्कर लगा रहा है, लेकिन सुनवाई कहीं नहीं है। हार मान करके पीड़ित का पूरा परिवार कड़ाके की इस ठंडक में मासूम बच्चों के साथ में DM कार्यालय पर आत्मदाह का पोस्टर लेकर के धरने पर बैठा है। लेकिन मजाल है जो किसी ने इस परिवार के ऊपर ध्यान दिया हो, उसकी सुध ली हो। फिलहाल इस पूरे मामले पर जिम्मेदारों ने कुछ भी बोलने से इनकार किया। खामोश तमाशाई है वहां की पुलिस, खामोश तमाशाई है जिला अधिकारी साहब। शर्म नहीं आती है DM साहब को?
एक व्यक्ति ने अपना मकान बनाने के लिए बेसमेंट की खुदाई क्या की, उसके बगल में एक व्यक्ति की पूरा का पूरा मकान जर्जर हो गया, गिरने के कगार पर है और वो पीड़ित परिवार पिछले छः महीने से DM कार्यालय के चक्कर लगा रहा है, लेकिन अभी तक उसकी कोई सुनवाई नहीं हुई। देख सकते हैं कि पूरा परिवार यहाँ बैठा हुआ है और दफ्तर पर यहाँ पर प्लेट लगा के बैठा हुआ कि सब परिवार आत्मदाह करने के लिए DM कार्यालय के ठीक सामने बैठा पिछले एक घंटे से, लेकिन लेकिन अभी तक यहाँ पर कोई जिम्मेदार अधिकारी नहीं पहुँचा है कि आखिर इनका मामला क्या है। एडीएम साहब बैठे हुए हैं, DM साहब मौजूद नहीं है, छुट्टी पर हैं। फिलहाल मेरे साथ यहाँ पीड़ित है, पूरा मामला क्या ये है?
सर मैं छः महीने से परेशान हूँ, मेरी सुनवाई कोई नहीं हो रहा सर। मैं बहुत पीड़ित परिवार है, मेरे परिवार जब से मेरा घर ग्रस्त हुआ है, क्षतिग्रस्त हुआ है, पूरे परिवार दवा से पीड़ित है और हम लोग को कोई सुनवाई, कोई सुविधा नहीं मिला। वो डॉक्टर बंगाली अभी तक ले हमको मकान नहीं दिया कि जो है।
आखिर हुआ क्या था, हुआ क्या था ये?
सर हमारा वो न्यों खुदा रहा था अपना मकान बनवाने के लिए, इतनी गहराई 10 फीट गहराई खुदा कर हमारा न्यों एकदम ध्वस्त कर पश्चिम दिशा में धंस गया। और सर हम लोग पूरे परिवार केवल चौकी पे गए तो चौकी वाले कहते हैं बाहर हो जाओ, यसो साहब आए वो भी कहें बाहर हो जाओ। आखिर में हम लोग कब तक बाहर रहे सर? आखिर हमको न्याय चाहिए। आज छः महीने से मैं दौड़ रहा हूँ और सर मैं अगर न्याय नहीं मिला तो मैं सब परिवार यहाँ पर आत्महत्या करने के लिए तैयार हूँ।
इनकी मांग है कि इनके मकान को सही कराने के लिए 30 से 40 लाख रुपए इन्हें दिया जाए, लेकिन कोई भी जिम्मेदार अभी सुनने को तैयार नहीं है। Sahil Khan, Sant Kabir Nagar, R9TV.